वैसा पदार्थ जिसमें रासायनिक परिवर्तन होता है उस पदार्थ में हम लोग समझेंगे कि रासायनिक अभिक्रियाएं हुई है। और रासायनिक परिवर्तन होने का और मुख्य रीजन क्या क्या है, उसमें अवस्था में परिवर्तन हो जाता है, रंग में परिवर्तन हो जाता है, उसका तापमान बढ़ जाता है या घट जाता है, उससे गैस का निष्कासित होना, ये सब जो घटना है वो रासायनिक अभिक्रिया को दर्शाता है। हाय एवरीवन, मैं हूं आदर्श राज और आज मैं क्लास टेंथ का साइंस का फर्स्ट चैप्टर रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण को स्टार्ट करने जा रहा हूं। तो इस चैप्टर में हम लोग आज का जो ये वीडियो होगा इसमें हम लोग समझेंगे कि रासायनिक अभिक्रियाएं क्या होती है, रासायनिक समीकरण क्या होता है, कैसे उसको लिखा जाता है, कैसे संतुलित किया जाता है, उसको संतुलित करना क्यों आवश्यक होता है, इन सभी बातों का आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि रासायनिक अभिक्रियाएं होती क्या है। तो देखिए, आप लोग दैनिक जीवन में बहुत सारा ऐसा घटना प्रतिदिन देखते होंगे जो कि आपके जीवन से जुड़ा है। जैसे कि मान लो कि दूध से दही बनना, या फिर अंगूर से किशमिश बनना, या फिर किसी लोहे की कील को अगर बहुत दिन तक ऐसे आर्द्र वायुमंडल में छोड़ दिया जाए तो उसमें देखते होंगे कि जंग लग जाता है। और मान लो कि किसी बर्तन में वाटर को रख दिया जाए तो वह भी कुछ समय बाद उड़ जाता है उस बर्तन से। ये सब घटना कैसे होता है, आखिर इसके पीछे क्या रीजन है? तो ये इन सभी के पीछे यही रीजन है कि एक रासायनिक अभिक्रियाएं होती है। तो हम लोग कैसे समझेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया हुई है या नहीं हुई है? तो देखिए, कोई भी पदार्थ है, मान लेते हैं कोई पदार्थ में अगर पदार्थ में दो तरह के परिवर्तन होता है, एक होता है भौतिक परिवर्तन और एक होता है रासायनिक परिवर्तन। तो भौतिक परिवर्तन के बारे में हम लोग क्लास नाइन्थ में पढ़ चुके हैं। अभी जो हम लोग समझेंगे कि रासायनिक परिवर्तन के बारे में, अगर किसी रसायन किसी पदार्थ में रासायनिक परिवर्तन होता है तो हम लोग समझेंगे कि उसमें रासायनिक अभिक्रियाएं हुई है। अब रासायनिक परिवर्तन में क्या क्या बदलाव होता है, जैसे मान लो कि उसका रंग में परिवर्तन हो जाएगा, उसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा या घट जाएगा, उसका अवस्था में परिवर्तन हो जाएगा। जैसे मान लो कि अभी जल है, जल में कुछ ऐसा मतलब रिएक्शन करवा दिया जाए ताकि वो गैस बन जाए। जैसे जल से गैस बन जाता है, फिर गैस से सॉलिड बर्फ बन जाता है, तो बर्फ से फिर जल बन जाता है। ये सब जो घटना है इस अवस्था में परिवर्तन होता है। और ये सब जिस पदार्थ में भी ये सब परिवर्तन देखने को मिलता है उस पदार्थ में हम लोग समझते हैं कि रासायनिक अभिक्रियाएं हुई है। नेक्स्ट हम लोग समझेंगे आ, कि रासायनिक समीकरण क्या होता है। अब रासायनिक समीकरण को समझने के लिए देखिए, जैसे कि कोई रासायनिक अभिक्रियाएं होती है, जैसे मान लो कि मैग्नीशियम और ऑक्सीजन के बीच में एक रासायनिक अभिक्रिया हुआ और मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। तो इसको अगर हम वाक्य के रूप में लिखें तो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, लंबा हो जाता है। जैसे लिखेंगे कि जब मैग्नीशियम जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में मैग्नीशियम रिबन को मैग्नीशियम रिबन का दहन किया जाता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड प्राप्त होता है। इतना बड़ा सेंटेंस के रूप में हम लोग को बोलना पड़ेगा, तो इसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखेंगे मैग्नीशियम, यहाँ पर देखिए मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन दोनों मिलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। हम लोग जो इतना बड़ा सेंटेंस के रूप में बोलते थे उसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं। इसको बोला जाता है शब्द समीकरण। जब वाक्य के रूप में था उसको हम लोग शब्द समीकरण के रूप में थोड़ा सा शॉर्ट कर दिए। कुछ समय बाद क्या हुआ, जैसे कि हाँ नया नया जनरेशन आता है तो चीज़ों को शॉर्ट किया जाता है। जैसे मान लो कि पहले हम आ, कुछ समय पहले का जब वीडियो आप लोग देखेंगे यूट्यूब पे तो आता था दस मिनट का, कोई भी सॉन्ग या भजन को देखो तो दस मिनट बारह मिनट का आता था। फिर धीरे धीरे शॉर्ट करके उसको सात मिनट का बनाएगा, फिर उससे शॉर्ट करके पाँच मिनट, फिर साढ़े तीन मिनट, और आजकल तो अभी शॉर्ट वीडियो आ गया है, देखते हुए तीस सेकेंड, चालीस सेकेंड, पचास सेकेंड, एक मिनट ज़्यादा से ज़्यादा का बनाएगा। उसी तरह इसमें भी पहले सेंटेंस के रूप में बोला जाता था, फिर उसको क्या किया, मैग्नीशियम शब्द समीकरण के रूप में थोड़ा सा शॉर्ट किया गया, उससे भी नहीं हुआ, फिर इसको रासायनिक सूत्र के रूप में लिखा गया इसको। जैसे मैग्नीशियम के लिए लिखा गया कि Mg, ये Mg और प्लस ऑक्सीजन का O two, oxygen का देखो यहाँ पर Mg लिखे या O two, to लिखने का मतलब क्या हुआ, ऑक्सीजन जो अस्तित्व में रहता है वो O two के फॉर्म में रहता है, इसीलिए O two लिखा गया है। उसके बाद ये दोनों मिलकर के बनाएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड, तो Mg O ये बनाएगा। तो देखो वाक्य से आए हम लोग शब्द में और शब्द से आए सूत्र में। तो इस तरह से जो हम लोग इसको रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक समीकरण इसको बोला जाता है। और रासायनिक समीकरण में यहाँ पर देखते होंगे कि एक तीर का निशान लगाया हुआ है, तीर का बाईं ओर जो है जो भी पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं उसको हम लोग बोलते हैं अभिकारक, अभिकारक। और जो रासायनिक अभिक्रिया होने के बाद जो पदार्थ बनता है उसको हम लोग बोलते हैं उत्पाद। तो इस तरह से हम लोग, ये तो हो गया रासायनिक समीकरण। रासायनिक समीकरण लिखने का तरीका क्या है कि अभिकारक जो पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है उसको हम लोग तीर के बाईं ओर लिखते हैं, और जो रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात जो पदार्थ बनता है उसको हम लोग तीर के दाईं तरफ लिखते हैं। और इस प्रकार से जो ढांचा बनता है, जो रासायनिक सूत्र को लिखते हुए जो फार्मूला हम लोग जो समीकरण लिखे हैं, ये पूरे समीकरण को रासायनिक समीकरण कहा जाता है। उसके बाद हम लोग समझेंगे कि रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे किया जाता है। संतुलित करने का उससे पहले यहाँ पे समझ लो कि अभिकारक अभिकारक क्या होता है एवं उत्पाद क्या होता है। अभिकारक जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं उसको अभिकारक कहा जाता है, और रासायनिक अभिक्रिया के पश्चात जो पदार्थ नए पदार्थ का निर्माण होता है उसको उत्पाद कहा जाता है। उसके बाद हम लोग चलिए ये रासायनिक अभिक्रियाएं हम लोग समझ गए, उसके बाद रासायनिक समीकरण समझ गए। अब आगे हम लोग समझेंगे कि रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे किया जाता है। तो एक बार रिवीजन कर लेते हैं। रासायनिक अभिक्रिया के बारे में हम लोग क्या बोले कि वैसा पदार्थ जिसमें रासायनिक परिवर्तन होता है उस पदार्थ में हम लोग समझेंगे कि रासायनिक अभिक्रियाएं हुई है। और रासायनिक परिवर्तन होने का और मुख्य रीजन क्या क्या है, उसमें अवस्था में परिवर्तन हो जाता है, रंग में परिवर्तन हो जाता है, उसका तापमान बढ़ जाता है या घट जाता है, उससे गैस का निष्कासित होना, ये सब जो घटना है वो रासायनिक अभिक्रिया को दर्शाता है। उसके बाद हम लोग समझ गए कि रासायनिक समीकरण को कैसे लिखा जाता है। उसके बाद हम लोग अब समझेंगे रासायनिक समीकरण को संतुलित क्यों किया जाता है। एक क्वेश्चन भी आता है इस प्रकार से कि रासायनिक समीकरण को संतुलित क्यों किया जाता है, इस इसके पीछे क्या रीजन है। तो हम लोग क्लास नाइन्थ में पढ़े हैं द्रव्यमान संरक्षण का नियम। उस नियम से हम लोग क्या जानते हैं कि द्रव्यमान का ना तो निर्माण होता है और ना ही विनाश होता है। तो वही नियम को यहाँ पर भी लागू किया जाएगा कि मान लो कि अभिक्रिया से पहले जो पदार्थ मेरा था मैग्नीशियम और ऑक्सीजन, इसका जो कुल द्रव्यमान था, ये जिस जितना ये अभिकारक का द्रव्यमान है कुल द्रव्यमान, उतना ही द्रव्यमान इसका होना चाहिए और उतना ही होता है। तो अब क्वेश्चन आता है कि रासायनिक समीकरण को संतुलित क्यों किया जाता है? क्योंकि हम लोग द्रव्यमान संरक्षण के नियम से जानते हैं कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का न तो निर्माण होता है और न ही विनाश होता है। इसीलिए इस रासायनिक अभिक्रिया में जितना अभिकारक का द्रव्यमान है उतना ही उत्पाद का भी द्रव्यमान होना चाहिए और इसीलिए इसको संतुलित किया जाना आवश्यक है, या फिर इस बोल सकते हैं इसीलिए इसको संतुलित करना संतुलित किया जाता है। उसके बाद हम लोग अब हम लोग समझेंगे कि इसको संतुलित कैसे किया जाता है। संतुलित करने के बारे में हम लोग सीखेंगे। तो एक एग्जाम्पल हम लोग ले लेते हैं। देखो, मान लो कि एक है एफ ई प्लस ले लेते हैं F E H two H two O, ये है एफ ई और एच टू ओ, आयरन और जल, ये जल नहीं है वाष्प है, वेपर, ये दोनों मिलकर के बनाता है ferric oxide F E three और ओ फोर, और बाहर इधर निकलेगा हाइड्रोजन गैस एच टू। तो यहाँ पर देखिए, इस रासायनिक समीकरण को हम लोग संतुलित करने के लिए सीखेंगे। तो संतुलित करने से पहले हम लोग आ, ये तो समझ गए कि रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है, क्योंकि द्रव्यमान संरक्षण के नियम से हम लोग जानते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का न तो निर्माण होता है न ही विनाश होता है। तो जितना द्रव्यमान अभिकारक का था उतना ही द्रव्यमान उत्पाद का भी होना चाहिए। दूसरे शब्दों में अगर कहा जाए तो अभिकारक में उपस्थित जितने भी तत्व है, सभी तत्वों के परमाणुओं की संख्या और उत्पाद में उपस्थित तत्वों के परमाणुओं की संख्या के बराबर होना चाहिए। मान करने का मतलब ये, अगर यहाँ पर दो हाइड्रोजन है यहाँ पर भी दो हाइड्रोजन होना चाहिए, यहाँ पर चार ऑक्सीजन है यहाँ पर भी चार ऑक्सीजन होना चाहिए, यहाँ पर एफ ई तीन है यहाँ पर भी तीन होना चाहिए। लेकिन ऐसा तो इसमें कुछ दिख नहीं रहा है, इसीलिए इसको पहले हम लोग संतुलित करेंगे। संतुलित करने का सबसे पहला जो काम हम लोग करते हैं, इसमें और एक चीज़ ध्यान रखना है कि देखो एक चीज़ समझा देते हैं, जैसे कि यहाँ पर F E three O four है, यहाँ पर ऑक्सीजन चार गो है, यहाँ पर एक गो है। हम लोग यहाँ एच टू ओ जिस तरह यहाँ पे देखो इस तरह इसको हम लोग एच टू फोर और ओ ऐसा नहीं लिख सकते हैं और ना ही इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। ये बात आप लोग ध्यान में रखना है। उसके बाद हम लोग उसके बाद देखो क्या करेंगे, सबसे इस इस समीकरण में वैसा एलिमेंट का या फिर वैसा यौगिक को हम लोग चूज करेंगे सबसे पहले जिसका कि जिसका संख्या ज़्यादा हो। जैसे यहाँ पर देखो इसमें से सबसे ज़्यादा कौन है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन यहाँ चार है, यहाँ पर दो है। तो हम लोग क्या करते हैं कि इसको यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई करते हैं। यहाँ पर उससे पहले एक बॉक्स बना दो, मान के चलो ये बॉक्स है और इसका ये बॉक्स है, सभी में एक बॉक्स बना देते हैं। अब ये बॉक्स के अंदर हम लोग कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे। जैसे कि यहाँ पर ऑक्सीजन फोर था, हम लोग यहाँ पर डायरेक्ट फोर नहीं लिख सकते हैं या फिर यहाँ पर फोर नहीं लिख सकते हैं। हम लोग जो भी करना होगा इस बॉक्स के बाहर ही करेंगे। तो यहाँ पर देखो क्या करना है, ऑक्सीजन फोर है, यहाँ पर फोर करना है। हम लोग पहले इसको क्या लिखेंगे एक बार में, ये लिखा जाएगा F E plus H two O, यहाँ पर फोर लिख देते हैं, यहाँ पर डॉट दे देते हैं, मतलब कि इसको गुना किए। उसके बाद ये हो जाएगा इधर F E three O four plus H two. अब देखो दूसरे बार में हम लोग क्या करेंगे कि ऑक्सीजन ये वाला तो हो गया संतुलित, दूसरा में देखेंगे एफ ई यहाँ पर तीन है, यहाँ पर एक है, तो हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ तीन से गुना कर देंगे। इस इस बार जो हम लोग करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा three F E plus four H two O और तीन, उसके बाद इधर हो जाएगा F E three O four plus H two. अब देखो यहाँ पर एफ ई तीन है, यहाँ पर भी एफ ई तीन है, ऑक्सीजन चार, यहाँ पर भी ऑक्सीजन चार हो गया। हाइड्रोजन देखो यहाँ पे हाइड्रोजन ऑक्सीजन को जब चार किए तो ऑक्सीजन मेरा हाइड्रोजन हो गया चार दूना आठ हो गया, और यहाँ पर मेरा कितना है दो, इसको भी आठ बनाना होगा। तो तीसरा चरण में हम हाइड्रोजन को संतुलित करेंगे और ये फाइनल मेरा हो जाएगा three F E plus four H two O और इधर हो जाएगा F E three O four plus, यहाँ चार से मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा एच टू। यहाँ देखो चार दूना आठ हो गया, यहाँ पर भी चार दूना आठ, ऑक्सीजन यहाँ पर चार, यहाँ पर भी चार, और बच गया एफ ई, एफ ई यहाँ पर देखो तीन, यहाँ पर भी तीन। इस तरह से हम लोग इसको संतुलित करते हैं और इस विधि को हीट एंड ट्रायल विधि कहा जाता है। तो अभी तक हम लोग समझ लिए रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक समीकरण, रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे किया जाता है, इसको संतुलित करना क्यों आवश्यक है, इसके बारे में भी समझ गए। इसके पीछे द्रव्यमान संरक्षण का नियम है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो अभिकारक में उपस्थित जितने भी तत्व है उस तत्वों के परमाणुओं की संख्या और उत्पाद में उपस्थित तत्वों के परमाणुओं की संख्या के बराबर होना चाहिए। उसके बाद ये मेरा फाइनल ये मेरा फाइनल रासायनिक समीकरण हो गया जिसको जिसको हम लोग संतुलित कर चुके हैं, लेकिन अभी भी इसमें कुछ बाकी है। इसके बाद हम लोग इसका अवस्था लिखना पड़ता है, अवस्था, भौतिक अवस्था, कि जैसे कि मान के चलो कि कोई अगर ये रिएक्शन देखेगा समीकरण रासायनिक अभिक्रिया को, तो उसको पता नहीं चल पाएगा कि इसमें एफ ई जो है वो सॉलिड है या लिक्विड है, या एच टू ओ ये फिर लिक्विड है या गैस है या फिर सॉलिड है, कैसा कैसा है इसमें। तो इसको दर्शाना बहुत ही आवश्यक हो जाता है, जिससे कि क्लियर पता चल पाएगा कि रासायनिक अभिक्रिया में जो भी एलिमेंट या फिर कंपाउंड इसमें पार्टिसिपेट किया है, भाग लिया है, उसका अवस्था क्या है। तो इसके साथ में हम लोग अवस्था भी लिखते हैं और उसको लिखने के लिए जैसे कि गैस के लिए जी का इस्तेमाल करते हैं, सॉलिड के लिए एस और लिक्विड के लिए एल, और जो वाटर होता है जलीय विलयन के लिए उसके लिए ए क्यू, एक्वा। तो यहाँ पर इसका लिखा जाएगा थ्री एफ ई और ये सॉलिड है तो यहाँ पर ब्रैकेट में हम लोग लिखेंगे एस प्लस यहाँ पर हो जाएगा फोर एच टू ओ, और ये एच टू ओ को हम लोग लिए थे गैस के रूप में, यहाँ पर ब्रैकेट में लिखेंगे जी और फिर तीर देंगे इधर, और ये हो जाएगा ferric oxide F E three O four, ये भी सॉलिड बनेगा, और प्लस में यहाँ पर फोर एच टू, ये गैस के रूप में बाहर निकलता है। ये मेरा फाइनल हो गया रासायनिक समीकरण। तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में समझेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया कितने टाइप्स के होते हैं, उसमें संयोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया, ऊष्माक्षेपी, ऊष्माशोषी, उस और भी आ, कई तरह के होते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग समझेंगे। तो यहाँ तक के लिए thank you, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।